हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हैं सभी लोग आप बताइए। आज के Current Affairs में आप सभी का स्वागत है। चलिए बढ़िया हो आप लोग सभी लोग, बताइए अच्छी पढ़ाई हो रही है सुबह सुबह के नहीं? सुबह सुबह उठ के पढ़ाई करना सबसे बड़ी बात होती है और अच्छा भी रहता है। क्या बोल रहे हैं हप्पू सिंह, योगेंद्र साहब कहाँ हैं? कहाँ होंगे? क्लास ले रहे हैं। कैसी बात करते हो आप, क्लास ले रहे हैं, आपके ही सामने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा हम लोग टाइम खराब नहीं करेंगे। तो कोई पर्सन बता सकता है हमने कल क्या-क्या पढ़ा था? रिकैप कर लेते हैं, कल की क्लास का थोड़ा रिकैप कर लेते हैं। तो बताइए एक बार, कोई भी पर्सन कमेंट करके बता दीजिए कि सर हमने ये कल पढ़ा था। बताइए, थोड़ा रिकैप कर लेते हैं, रिकैप कर लेते हैं, थोड़ा रिवीजन भी हो जाएगा। बता सकते हैं कोई? कोई भी पर्सन बता दीजिए सर आ, हमने कल ये पढ़ा था। और आज का Current Affairs बहुत बहुत मस्त है अभी तक जो मुझे लगा। आज हम जब अभी प्रिपेयर कर रहे थे कि क्या-क्या बता सकते हैं आप लोगों को, क्या-क्या सिखा सकते हैं, तो बहुत अच्छा है प्रीलिम्स के। चलो कल की बात करें तो कल हमने पढ़ा था, जो आपको याद रखना है, एक पोएम इनिशिएटिव है या मीन्स एक मिशन है, किससे रिलेटेड है ये आपको पता होना चाहिए। क्या है इसरो से, इतना पता होना चाहिए। क्या है ये, ये फोर्थ स्टेज जो है पीएसएलवी का, पीएस, पीएसएलवी का जो फोर्थ स्टेज होता है, समझ गए, फ्यूल का, तो ये क्या हो जाएगा, ये कोई हमारे, हमारे जो स्पेस में कोई डेब्रिस नहीं छोड़ेगा, समझ गए, या तो बर्न हो जाएगा या रिटर्न हो जाएगा, ऐसा इसमें बताया गया है, समझ गए। तो फिर हमने इससे रिलेटेड एक चीज और बताई थी जो न्यूज में आ सकती है, कि ये पूछा जा सकता है कि कैसलर, जो कैसलर सिंड्रोम है वो किससे रिलेटेड है, क्या कोई बीमारी है, क्या कोई बीमारी है या कोई, अ, डीएनए, कोई डीएनए में कोई इफेक्ट है, कुछ भी बता सकते हैं। तो भाई साहब ये क्या है, ये स्पेस का एक जो डेब्रिस बढ़ता चला जा रहा है उससे रिलेटेड एक थ्योरी है कि हम स्पेस में क्या कर रहे हैं कि हम सैटेलाइट भेज रहे हैं और वो टूट रहे हैं और उसके टुकड़े टुकड़े होते जा रहे हैं, तो हम स्पेस में बहुत ज़्यादा कचरा भर रहे हैं, तो एक उससे रिलेटेड है। और हमने क्या पढ़ा था बताओ, एक चीज़ हमने कवर कर ली, आपका आप भूलोगे नहीं, कैसा भी क्वेश्चन आएगा आराम से कर लोगे। एक हमने पढ़ा था फूड वेस्ट वेस्टेज इंडेक्स, बहुत बढ़िया, फूड वेस्ट इंडेक्स, अब ये भी आ सकता है, अब कौन इसको निकालता है, इस पर हमने आज क्वेश्चन भी लेके आए, ये आपको बताना है। और बताइए क्या क्या था। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, इस पर भी हमने क्वेश्चन लेके आए कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की बात की जाए तो भाई साहब ये इसकी समस्याएँ क्या हैं, इसकी दिक्कत क्या है, हमने सब बातें की थी कि आप देखोगे राजस्थान में जो पावर लाइंस हैं, बहुत बड़ी बड़ी जो तार जिसमें लगे रहते हैं बिजली ट्रांसफर करने के लिए, अब जो, अ, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये उड़ के जाता है, थोड़ा लंबा चौड़ा भी होता है, बेचारा तारों में फंस जाता है, रात में ये उड़ रहा है तो उसको तार नहीं दिखाई देते, करंट लग गया, मर गए, तो ऐसे हजारों पक्षी मर गए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला सेंट्रल गवर्नमेंट से, तो भैया ऐसा करो कि जो राजस्थान के जो हमारा डे-, डेजर्ट नेशनल पार्क है उस, उसके आसपास जो भी तार लगे हुए हैं उसको अंडरग्राउंड कर दो ना। सेंटर रोने लगा, नहीं भैया हमारे पास रुपए ही नहीं है। भैया तुमको एक पक्षी को बचाने के लिए रुपए नहीं है, क्या करोगे, समझ गए। तो हर कोई भाई सब अपने अपने फायदे के लिए आर्गूमेंट्स करते हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारे सुप्रीम कोर्ट का एक, एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि हर चीज़ को एक न्याय मिलना चाहिए, चाहे वो इंसान हो, चाहे हमारे एनिमल्स हो, चाहे हमारी बायोडाइवर्सिटी हो। तो उन्होंने आवाज़ उठाई तो अच्छी बात थी, ठीक है। और, और क्या था, और कोई बता सकता है आईएमटी के बारे में? हाँ तो बताइए आईएमटी के बारे में हम बात करें तो भाई साहब आई से पता होना चाहिए इंडिया है, एम से हम बताएंगे नहीं क्वेश्चन है, टी से हम बताएंगे नहीं क्वेश्चन। तो ये एक क्या थी, एक जॉइंट एक्सरसाइज थी इंडिया की नेवी में और किसी देश, दूसरे देश की नेवी में, वो हम बताएंगे नहीं कि क्वेश्चन बना के लेके आएंगे, आप कर दोगे, समझ गए। तो चलो आगे चलते हैं, और ज्यादा और भी बहुत से पॉइंट्स थे, इतना ही बहुत है आज के रिवीजन के लिए। आज हम क्या पढ़ेंगे, आज भी बहुत ज्यादा अच्छे से पढ़ेंगे, जेम के बारे में बात करें, इसके बारे में पढ़ेंगे, गवर्नमेंट ई मार्केट ये पढ़ेंगे, ठीक है। प्लास्टिक के बारे में पढ़ेंगे कि प्लास्टिक पॉल्यूशन क्या होता है, इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। प्लास्टिक पॉल्यूशन क्या है, प्लास्टिक पॉल्यूशन के बारे में जानेंगे, प्लास्टिक पॉल्यूशन के बारे में जानेंगे। एक है, एक रेविट टेक्नोलॉजी है, इसके बारे में जानेंगे, खरगोश की तरह, समझ गए, रेविट टेक्नोलॉजी, जैसे खरगोश भागता है ना स्पीड से, ऐसी ये भी टेक्नोलॉजी भागती है, तो इसके बारे में जानेंगे। और भी हैं, और ऐसे लगभग 9 से 10 पॉइंट हैं जो हम आपको अच्छे से बताएंगे, ठीक है। चलो सबको गुड मॉर्निंग भैया। हप्पू सिंह बोलते हैं दादा हमको न्याय कब मिलेगा, हमें अब कोई न्याय न्योछावर नहीं देता है। काहे न्योछावर, हमेशा मांगने की आदत काहे पड़ गई है तुमको? कभी सोचो समाज के दे, समाज को दें, समझ गए। मम्मी पापा की सेवा करो और जो पैसा कमा रहे हो उसको कुछ बचा के समाज में बांट दिया करो। हमेशा मांगने, मांगते रहते हो, क्या करोगे इतना पैसा कलेक्ट करके? कमाते हो प-, महीने का अस्सी नब्बे हजार रुपए, उसका दस हजार बांटो समाज में। चलो पहला क्वेश्चन आपके लिए है, हिंदी वाले दोस्तों के लिए समझा देते हैं कि अभी जो arms force special powers act है, अप्सा इसको बोलते हैं, उन्नीस सौ अट्ठावन में आया था, इसकी डेट भी पता होना चाहिए। तो बताओ वो किसको पावर देता है कि किसी एरिया को डिस्टर्ब एरिया घोषित करना है, तो बताइए किसी एरिया को डिस्टर्ब एरिया घोषित करना है और वहां पर ये एक्ट को इंप्लीमेंट करना है, तो किसको पावर दिया जाता है कि डिस्टर्ब एरिया घोषित किया जाए? तो हमने यहां पर ऑप्शन दिए हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कर सकता है, या प्राइम मिनिस्टर कर सकता है, या गवर्नर कर सकता है, या चीफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट। तो आपका क्वेश्चन होता है अब स्टार्ट, तो बताइए देखते हैं कितने लोग इसको सही करते हैं। देखें देखें कितने लोग सही करते हैं। डिस्टर्ब, डिस्टर्ब एरिया को कौन घोषित करेगा कि भाई साहब ये डिस्टर्ब एरिया हो गई, बताओ। देखते हैं कितने लोग इसको सही करेंगे। हप्पू भैया बताइए बताइए कितने लोग इसको सही करेंगे। डिस्टर्ब एरिया कौन करता है इस एक्ट के अंदर, under arm force special powers act AFSPA 1958 की बात करें। भाई साहब इसका आंसर सिंपल चीज है, याद कर लो। देख रहे हो कैसे गलत करते हैं। गवर्नर ऑफ स्टेट होता है या सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, लिख लो, या यूटी का जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो, बस यही करते हैं। तो इसका आंसर था सी। जिन लोगों ने सी दिया उन लोगों की तालियां, केवल 18% लोगों को पता है। कल हमने बोला भी था ये Current Affairs में नहीं था, लेकिन मैं अपनी नॉलेज को जो बोलता हूं वो लोगों ने ध्यान नहीं दिया, तभी तो बोलते हैं आप कमेंट देखने आते हो या जो यहाँ लिखा हुआ है वो देखने आते हो। जो लिखा हुआ है वो तो सब देखते हैं, सामने वाला बोल क्या रहा है उसको कौन सुनते हैं। हमने कल बोला था कि डिस्टर्ब एरिया को, आप कल की वीडियो देखना कि डिस्टर्ब एरिया को कौन भाई साहब घोषित करता है, वो गवर्नर करता है। इतना शब्द बोला था, इतना ही आपको याद कर लेते तो इसको आंसर सही कर सकते थे। तो गवर्नर कर सकता है, और कौन कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर, सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, समझ गए। और क्या यूटी का जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो कर सकता है, समझ गए। यूटी मतलब यूनियन टेरिटरी का जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है। कहने का मतलब है, अरे प्रेसिडेंट को भाई साहब थोड़ी नहीं पता वहां की हालत क्या है। प्रेसिडेंट नागालैंड में नहीं रहता है, प्रेसिडेंट कैसे कर देगा डिस्टर्ब एरिया घोषित वहां का? अरे गवर्नर रहता है ना, गवर्नर मैसेज भेजेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को कि भैया कर दो, जहां बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस हो गया है, भेजो वहां से, सेंट्रल से आर्मी भेजो और इसको कंट्रोल करो। ऐसे याद कर लो, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इंडिया लेड, इंडिया ने इंडिया के निर्देश में एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स से ग्रुप बनाए, ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स, समझ गए, ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स बनाए तो उसका मकसद क्या है, उसका पर्पज क्या है, समझ गए, किससे रिलेटेड है ये, ये, ये यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड है ये ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स। तो बताइए इसका मकसद क्या है, क्या ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करता है, समझ गए, या इंटरनेशनल सिक्योरिटी, अ, जो आर्किटेक्चर है उसको का-, सही रिफॉर्म करना चाह रहा है, या फिर जो ग्लोबल हेल्थ है उसमें कुछ चेंज करना चाह रहा है, या यूएन में कोई, अ, पी, पी, पीस कीपर्स है उसमें चेंजेस करना चाहता है। तो भाई साहब लो पोल स्टार्ट कर दिया अब, तो बता, बताइए कितने लोग इसको सही तरीके से बता सकते हैं, देखते हैं जल्दी जल्दी देखो। चलो बढ़िया, सभी दोस्तों को बोल दो कि भाई साहब आ जाओ, योगेंद्र सर की क्लास स्टार्ट हो गई है। चाहते हो रिवीजन करना, समझ गए, एक होलिस्टिक वे में पढ़ना चाहते हो तो हम अच्छे से पढ़ाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो बताइए, देखिए स्टार्ट हो गया टाइम अब, तो इसका आंसर बताओ क्या है इसका आंसर।
इसका आंसर क्या है बताइए। तो इसका आंसर है भाई साहब डी। ये जो ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स आपको कहीं भी दिखे, इंडिया ने इसको स्टार्ट किया है। जो भी हम होते हैं यूएन पीस कीपर्स, जो हम यूएन पीस कीपर्स का होते हैं कि किसी भी देश में लड़ाई चल रही है या कोई सिविल वार हो रहा है तो वहां पर हम क्या आर्मी भेजती है यूनाइटेड, यूनाइटेड नेशंस। तो यूनाइटेड नेशंस की तो आर्मी है नहीं, तो भाई साहब सब देश क्या करते हैं, मिलके भेजते हैं, तो उनको यूएन पीस कीपर्स बोलते हैं। इनको ब्लू हेलमेट्स भी बोला जाता है, याद कर लो, कल नहीं बताया था, कोई बोले कि ब्लू हेलमेट्स कौन होते हैं, भाई साहब इन्हीं को बोला जाता है, समझ गए। जो यूए, यूए, यूएन के जो पीस कीपर्स हैं उनको ब्लू हेलमेट्स भी बोला जाता है। तो आपको ये याद करना है। देखते हैं हंड्रेड परसेंट लोगों ने सही किया है कि नहीं किया है। अट्ठानवे परसेंट लोगों ने सही किया है, मतलब दो परसेंट नए लोग आज आए हुए हैं या दो परसेंट ऐसे लोग हैं जिन्होंने सही से पढ़ाई नहीं की है। कब करोगे पढ़ाई? तो भैया चंदन यादव जौनपुरिया, समझ गए, लगता आने वाले टाइम में ये कविता लिखा करेंगे, फिर लिख-, लिखा करेंगे जौनपुरिया वाले की कविताएं। चलो तो ये आपको पता होना चाहिए, आगे का देख लेते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कितने लोग सही करेंगे। कि अभी हमारा न्यूज में था, क्या न्यूज में था? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड था, एक पक्षी है। तो इसके बारे में बताना है कि इससे रिलेटेड कौन से स्टेटमेंट सही है। कि इसका द फॉरेस्ट राइट एक्ट दो हज़ार छह इसको प्रोटेक्ट करता है इस बर्ड को, ये आपको बताना है ये सही है गलत है। जो जीआईबी है, जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, वो एंडेंजर्ड है आईयूसीएन लिस्ट में, तो आपको बताना है इसमें कौन सा सही है, कि एक ही सही है या दूसरा स्टेटमेंट सही है या दोनों स्टेटमेंट सही है या एक भी स्टेटमेंट सही नहीं है। तो बताइए इसका आंसर क्या है। ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे आपके स्टेटमेंट वाइज, तो देखते हैं कितने लोग इसको सही करते हैं। तो बताइए इसका आंसर क्या है, देखते हैं, बताइए, देखते हैं कितने लोग अच्छे से पढ़ते हैं। अब बहुत शर्म की बात है, जैसे ही स्टेटमेंट बना दो लोग डर जाते हैं, स्टेटमेंट बना दो लोग डर जाते हैं। अरे गौरव सर, कहा है तुम क्वेश्चन गलत कर रहे हो, कहा है क्वेश्चन गलत कर रहे हो, इंसल्ट कराने आ गए आप सुबह सुबह सर जी। तो भाई साहब आपको पता होना चाहिए ग्रेट इंडियन जो बस्टर्ड है इसका प्रोटेक्शन होता है wild life protection act. Wild life protection act कौन सा बताओ, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कौन सा बताओ तो। प्रोटेक्शन एक्ट नहीं पता है, उन्नीस सौ बहत्तर वाला। हर भाई साहब कोई भी इंडिया में कोई भी एनिमल है, कोई भी बर्ड है, कोई भी है, उसका प्रोटेक्शन किसके तहत होता है? उन्नीस सौ बहत्तर। अरे ये तो भाई साहब ट्राइबल से रिलेटेड है, तो भाई साहब ये गलत हो गया, ये ट्राइबल से रिलेटेड है, इसमें तो ट्राइबल्स लोगों का प्रोटेक्शन किया जाता है। भाई साहब फॉरेस्ट राइट्स एक्ट जो दो हज़ार छह है उसमें ट्राइबल्स लोगों का प्रोटेक्शन किया जाता है। आप दूसरे की बात कर लेते हैं कि जीआईबी एंडेंजर्ड है, कहां एंडेंजर्ड है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है भाई साहब आईयूसीएन में, तो ये भी गलत हो गया। तो इसका आंसर था डी। और ऐसे ही क्वेश्चन प्रीलिम्स में आएंगे।
ऐसे ही आएंगे क्वेश्चन, ऐसे नहीं आएंगे कि बताओ राम के पिताजी का नाम क्या था एक स्टेटमेंट में, और लोग रट के जा रहे हैं हाँ राम के पिताजी का नाम दशरथ था, उनकी मम्मी का नाम ये था, उनकी पत्नी का नाम सीता था, रट्टा मार के चले गए। क्या होगा? कुछ नहीं होने वाला। तो भाई साहब सही से पढ़ो होलिस्टिक वे से। तो भाई साहब इसका आंसर है डी। देखते हैं कितने लोगों ने सही किया है। एक परसेंट लोगों ने सही किया है। क्या है, कल हमने कितने इसको अच्छे से पढ़ाया था, कितने हमने इसको, आ, इसको एक्सप्लेन किया था, उसका कोई फायदा नहीं है पढ़ाने का। उस एनर्जी, जिस एनर्जी से पढ़ाओ, और एक परसेंट दो परसेंट लोग इसको सही कर रहे हैं, बहुत दुख की बात है। सब सीसी मारे जा रहे हैं। एक भी आपको यही नहीं पता था कि कितना न्यूज में रहता है कि ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। एंडेंजर्ड कहाँ है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, लिख लो, समझ गए? तो ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। चलो क्वेश्चन बना के आ रहे हैं, इनको पता रहता ना कि योगेंद्र सर क्वेश्चन बनाएंगे, समझते हैं हलवा है, चलो खा लो। अब बताओ, who publishes the food waste index? ये बताइए जो अभी जो फूड वेस्ट इंडेक्स जो रिपोर्ट आई थी, इसको पब्लिश कौन करता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन करता है, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम करता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन करता है, या वर्ल्ड फूड प्रोग्राम करता है? तो आपको बताना है कौन इसको पब्लिश करता है। हमने स्टार्ट कर दिया पोल, अब आप कमेंट कीजिए, बताइए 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 कि जो अभी फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट कौन जो कौन करता है इसको। तो मैक्सिमम लोग लगभग सही करने जा रहे हैं, तो इसमें हंड्रेड परसेंट तो देखें हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए लोगों का, ये नहीं कि गलत कर दूं, हंड्रेड परसेंट लोग सही करो इसको। तो भाई साहब इसका आंसर है बी, बी इसका आंसर है। कल पढ़ा था आप लोगों ने, तो देख लेते हैं कितने लोगों ने सही किया है। बानवे परसेंट, आज हंड्रेड परसेंट कर ही नहीं रहे हैं। देख रहे हैं हप्पू सिंह बहुत आगे, पारुल गौतम जी बहुत बढ़िया, अर्चना शर्मा जी, गुड़िया त्यागी जी और महिमा पटेल जी, ये सब एक ही, देवेश शर्मा जी, सब उसी ग्रुप के हैं जो सक्षम वाले हैं। ये सब सक्षम बैच देख रहे हो, ज्वाइन करो आप लोग, सब सक्षम बैच वाले हैं। लगता है सक्षम बैच वाले लोग बहुत पढ़ाई कर रहे हैं। चलिए बढ़िया है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। Next question, which countries are the part of IMT trilat? जो आईएमटी ट्रिलेट 24 हुआ है, जॉइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज है, तो बताओ इसमें कौन कौन से देश हैं। अब देखते हैं इसको 100% सही कीजिए, 100% सही कीजिए भाई साहब, इसको देखते हैं कौन। अच्छा हाँ हाँ भाई साहब थोड़ा सोच समझ के आंसर दीजिए, योगेंद्र सर का क्वेश्चन है।
बताइए बताइए। और जिन लोगों को मैंने कंफ्यूज करना चाहा था वो लोग स्टार्टिंग में कंफ्यूज भी हो गए, <laughs> उन लोगों ने गलत भी किया, सही बता रहे। आई का मतलब ढूंढ लो, कहीं दिख रहा है इंडिया दिख रहा है, एम का मतलब दिख रहा है एम दिख रहा है, टी का मतलब दिख रहा है टी दिख रहा है, ऑप्शन वही होगा, लेकिन हमने यहाँ उल्टा सीधा कर दिया था। तो आंसर इसका ए है। बहुत से लोग सेकंड वाले ऑप्शन में फंस गए, देख रहा है चौदह चौदह परसेंट लोगों को हमने उस ऑप्शन में घुमा दिया कि हमने कल ट्रिक दी थी कि आई से भाई साहब याद रखना इंडिया, एम से मोजाम्बिक याद रखना, तो लोगों ने बस इतना मिलाया आई और भाई ये मोजाम्बिक नहीं है, ये मॉरिशस है, मॉरिशस लिखा हुआ है, समझ गए। ऐसा ही घुमाया जाता है और यूपीपीसीएस को बहुत मजा आता है। तो भाई साहब इसका <laughs> आंसर क्या है कि आई से यहाँ पर क्या है इंडिया है, टी से यहाँ पर तंजानिया है और एम से यहाँ पर मोजाम्बिक है। जो आप देखो वेस्टर्न अफ्रीकन कंट्रीज है, मोजाम्बिक, तंजानिया, सोमालिया, वो ए। तो भाई साहब मॉरिशस तो अलग है, थोड़ा बीच में है, तो ये याद रखना। तो इसका आंसर ए था, बहुत से लोगों ने सही भी किया है, समझ सकते हो। हप्पू सिंह आज एकदम फॉर्म में है, बहुत फास्ट आंसर बताने के मूड में रहते हैं। दूसरा, आप लोग जो लोग नए लोग हैं, आप टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं, आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत से कंटेंट डालते हैं। अभी हम मेंस की एक इनिशिएटिव चला रहे हैं जिसमें जी एस फाइव को हम खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। पंद्रह दिन से हमने लगभग G S five, G S five के क्वेश्चंस उस पर डाल रहे हैं और बहुत से जो लोग कर रहे हैं उन लोगों ने बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला कि सर इसी बहाने हमारी जी एस फाइव कंप्लीट होने जा रही है मेंस के लिए। तो रिटर्न प्रैक्टिस भी करो साथ साथ, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। जो क्वेश्चंस डालता हूँ वो आप लिख के भेजिए आप मुझे। तो चलिए अब आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव हैं, गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स क्या हैं। तो गवर्नमेंट का जो एक गवर्नमेंट ई मार्केट है, गवर्नमेंट ई मार्केट है, ये बहुत ज्यादा न्यूज में है। क्यों न्यूज में है? ये न्यूज में इसलिए है कि इस पर जो खरीद हुई है, खरीद और वस्तुओं के माध्यम से वो चार लाख करोड़ की आप समझ सकते हो, चार लाख करोड़ से रुपए से अधिक हो गई है। तो जो गवर्नमेंट ई मार्केट है के माध्यम से वस्तुओं और सेवाओं की खरीद कितनी हो गई है, चार लाख करोड़ के से ज्यादा हो गई है। तो इसलिए ये न्यूज में था। तो आपको ये याद रखना है कि प्रीलिम्स में इससे क्या आ सकता है। तो प्रीलिम्स में ये आ सकता है कि गवर्नमेंट ई मार्केट जो है वो उसके बारे में पता होना चाहिए कि ये पब्लिक प्रोक्योरमेंट एक पोर्टल है। पब्लिक प्रोक्योरमेंट क्या है, जैसे फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट से कोई वस्तु कोई खरीदता है तो एक प्राइवेट कंपनी है, आप फ्लिपकार्ट से जूता मंगा लेते हो। लेकिन ये गवर्नमेंट ने अपनी साइट बनाई है कि कोई भी मान लो छोटे-छोटे बिजनेस हैं तो वहां से हमें कुछ कुछ गवर्नमेंट की जो कंपनीज हैं जैसे पीएसयूज हैं, तो उन्हें कुछ कोई भी कोई सामान चाहिए, सीमेंट चाहिए, कुछ भी चाहिए, तो छोटे-छोटे जो बिजनेस हैं वहां से हम लेंगे, जिससे हमारा बिजनेस भी बढ़ेगा, हमारे इंडिया का स्टार्टअप जो छोटे-छोटे स्टार्टअप हैं उनकी भी ग्रोथ होगी। तो मतलब ये गवर्नमेंट की साइट है, गवर्नमेंट की जितनी भी कंपनीज हैं उनको कोई प्रोडक्ट चाहिए तो उनको लगभग कंडीशन लगा दी है कि आपको जीएम इससे ही खरीद, खरीदे, खरीदना है। मतलब क्या छोटी-छोटी कंपनियों का भी ग्रोथ होगा और गवर्नमेंट की जितनी भी कंपनीज हैं वो अपने प्रोडक्ट यहाँ से खरीदते हैं। ये आपको पता होना चाहिए। ये, ये क्या है, प्रोक्योरमेंट पोर्टल है, मीन्स खरी-, यहाँ से खरीद सकते हैं।
ये किसके अंदर आता है ये आपको समझने की बात है, समझ गए, ये आपको पता होना चाहिए कि किसके अंदर आता है, ये अभी आपको बताते हैं। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स लिख लो, ministry of commerce of industry का आता है। ये प्रिलिम, ये प्रीलिम्स में पूछा सकता है कि जी जो गवर्नमेंट ई मार्केट है इसको किस किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, लॉन्च कब किया गया था 2016 भी पूछा जा सकता है। तो इतनी कंडीशन आपको पता होना चाहिए जो प्रीलिम्स में, इससे ज्यादा प्रीलिम्स में कुछ नहीं पूछा जा सकता है। प्रोक्योरमेंट पोर्टल है ये पता होना चाहिए। दूसरा, इसको मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर है, कब इसको लॉन्च किया था, 2016 में किया था। अब इसको मेंस में कैसे पूछ सकते हैं, मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गवर्नमेंट किसान, किसानों के प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए, या गवर्नमेंट हमारी जो M S, M S, M, M S M E है उसको प्रमोट करने के लिए क्या क्या इनिशिएटिव लेती है। तो भाई साहब मेंस के क्वेश्चन में आपको मेंस में क्या क्या लिखना है वो आपको बताना है। मेंस का जो क्वेश्चन आएगा तो मेंस का क्वेश्चन में यही इनिशिएटिव आपको पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट के जो भी इनिशिएटिव हैं, गवर्नमेंट के जो भी इनिशिएटिव हैं जिससे क्या हो कि हमारा ग्रोथ हो, किसकी, चाहे एमएसएमई की बात करें, एमएसएमई की बात करें, या फिर हम अपने आ, फार्मर्स के प्रोडक्ट्स की बात करें कि फार्मर्स के प्रोडक्ट्स की बात करें, समझ गए। तो उसके लिए क्या क्या किया है तो हम देख लेते हैं। तो पहली बात है कि जैम की बात कर सकते हैं, किसकी, समझ गए, गवर्नमेंट ई मार्केट की बात करो, ये आपको बताना है। और क्या है, किसान क्रेडिट कार्ड की बात करो, समझ गए। और क्या कर सकते हो, किसान, आ, किसान कॉल सेंटर्स की बात करो, किसान कॉल सेंटर्स की बात करो, समझ गए, कॉल सेंटर्स की बात करो, ये सब आपके दिमाग में चलना चाहिए। कॉल सेंटर्स की बात करो, ये आप लिख सकते हो। और क्या कर सकते हो, पीएम किसान की बात होना चाहिए, पीएम किसान स्कीम की बात आपको पता होना चाहिए। और क्या लिख सकते हो, तो जो भी हम ये जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड हमारे इनिशिएटिव है, गवर्नमेंट की स्कीम है, उसको कनेक्ट करके आप अच्छे से लिख सकते हो, तभी आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। अब हम देख लेते हैं और इसको और क्या बता सकते हैं कि इसकी हम बात करते हैं कि इसका जीएम के जो हम बात करें, जीईएम के लाभ क्या है। तो लाभ की हम बात करें कि ऑनलाइन कोई भी समस्या है आप उसको यहाँ पर लिख सकते हो तो आप वो समस्या सॉल्व हो जाएगी। ये जो प्रमोट्स करता है इनोवेशन इन सोशल इंक्लूजन, इसमें मतलब क्या, समाज के जो भी छोटी मोटी स्टार्टअप है वो अपने प्रोडक्ट बेच सकते हैं, कोई भी एमएसएमई है वो अपने प्रोडक्ट यहाँ पर बेच सकती है, और उनको नए जो सरकारी, सरकारी जो बायर्स हैं, जैसे कोई पीएसयू है, जैसे मान लो इंडियन ऑयल इंडस्ट्री आई, आईओसीएल है, समझ गए, समझ गए, या बीपीसीएल है, उनको कुछ प्रोडक्ट चाहिए तो ऐसी कंपनी से ले सकते हैं जो छोटी मोटे स्टार्टअप है। तो इससे क्या इंडियन गवर्नमेंट को भी सस्ते में मिल गया और जो हमारे स्टार्टअप है वो भी सक्सेसफुल होगा। तो ये बहुत अच्छी चीज है। तो आप इसको न्यूज में या फिर आप, आप अपने मेंस के आंसर में इसको जरूर लिख सकते हो कि इंडिया का जो इनिशिएटिव है कि कैसे हम अपने स्टार्टअप को ग्रो करें, कैसे हम अपने प्रोडक्ट को ग्रो करें। और एक हमने आप पीछे लिख सकते हो, आपने एक और सुना होगा फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन, इसका भी नाम लिख सकते हो कि फार्मर प्रोड्यूस जो प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन होते हैं कि फार्मर कोई भी प्रोडक्ट करते हैं वो यहाँ पर भी बेच सकते हैं, यहाँ पर ही बेच सकते हैं, कहाँ पर बेच सकते हैं, यहाँ पर बेच सकते हैं, कहाँ पर जैम पर बेच सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, अच्छे से कर सकते हो, ये आपको अच्छे से पता। अब दूसरा हम नेक्स्ट बात करें, दूसरा नेक्स्ट हम बात करें कि जो व्हाइट रैबिट कोलोबरेशन है, एक व्हाइट रैबिट एक टेक्नोलॉजी है, तो प्रीलिम्स में पूछने के बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि व्हाइट रैबिट जो टेक्नोलॉजी है किसने इसको खोजा है, तो भाई साहब ये सर्न ने खोजा है। सर्न, इसको सर्न आप कर सकते हो। सर्न है क्या ये आपको पता होना चाहिए। सर्न क्या है कि इसको लॉन्च जो किया गया है सर्न। अब सर्न क्या है, ये क्या है, European organisation for nuclear research, ये है European organisation for nuclear research ने इसको सर्न भी बोलते हैं। उसने क्या किया है, व्हाइट रैबिट टेक्नोलॉजी खोजी है। अब व्हाइट रैबिट टेक्नोलॉजी क्या होती है, हम एक सिंपल भाषा में, एक देहाती भाषा में, एक लेमैन की भाषा में समझाएंगे। रेबिट क्या होता है, तेज भागता है, समझ गया ना। आप कभी देखा है कि यूट्यूब पर बहुत सी वीडियो होती है कि रेबिट भाग रहा है और कुत्ते उसके पीछे भाग रहे हैं, देखा है। लेकिन रेबिट क्या करता है, इतने प्रिसीजन से, इतने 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 सही तरीके से भागता है, उसको कहां पर टर्न करना है, कितना टर्न करना है, कैसे टर्न करना है, तुरंत कुत्ते को ट्रिक देके निकल जाता है, बच जाता है। उसको जब तीन चार कुत्ते उसके पीछे पड़ते हैं तब उसको रोक पाता है। तो इसका नाम ही इसी से दिया गया कि जिस तरीके से एक एक रेबिट होता है, खरगोश होता है, जिस प्रिसीजन से दौड़ता है, जिस स्पीड से दौड़ता है, स्पीड ज्यादा होती है, नैनो सेकंड में तो नहीं होती है, लेकिन कहाँ टर्न लेना है, कहाँ पर जाना है, कितना करना है, तो कहने का मतलब यही इस टेक्नोलॉजी का कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई है, किसी चीज को कनेक्ट करना है तो नैनो सेकंड में कनेक्ट हो जा रही है, कहां पर जाना है, किस प्लेस पर कोई पार्टिकल को कनेक्ट करना है वहां पर चले जा रहा है, बस यही पता होना चाहिए। तो इस टेक्नोलॉजी को यूज क्या करना है, तो जो व्हाइट रैबिट टेक्नोलॉजी है वो क्या है, सेनोक्राइज डिवाइस है जो अक्रॉस नेटवर्क, जो नेटवर्क में कनेक्ट करता है, कितनी जल्दी करता है, हाई प्रिसीजन के साथ करता है, कि हाई प्रिसीजन होता है, समझ गए, नैनो सेकंड में जोड़ इसको कनेक्ट भी कर देता है। और इसको डेवलप किसने किसने किया है, सर्न ने किया है। जो सर्न का जो क्या है लार्ज हैड्रॉन कॉलिडर, ये न्यूज में बहुत रहता है, लार्ज लार्ज हैड्रॉन कॉलिडर, जिसमें न्यूट्रॉन्स पार्टिकल को कभी-कभी या तो डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स को हम कोलाइड कराते हैं, फिर देखते हैं कि कैसे रिएक्ट कर रहा है कैसे नहीं कर रहा है। तो रैबिट टेक्नोलॉजी को आपको पता होना चाहिए। प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि ये किस किस वाले ऑर्गेनाइजेशन ने किया, तो आपको पता होना चाहिए सर्न। रैबिट टेक्नोलॉजी का मकसद क्या है, किसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो बेनिफिट क्या है कि जब ये बहुत तेजी से किसी चीज को कनेक्ट कर देगा तो इससे क्या होगा, वित्तीय बाजारों को उच्च गति वाले लेन देन की आवश्यकता होती है। जैसे हम मनी ट्रांसफर करते हैं तो इस टेक्नोलॉजी को हम मनी ट्रांसफर टेक्नोलॉजी में भी लगा सकते हैं कि बहुत प्रिसीजन से कहां मनी ट्रांसफर करना है, तो जो बैंकिंग सिस्टम में मनी अलग-अलग अकाउंट में ट्रांसफर करना है तो वहां पर इस टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं। कार जो हम चलाते हैं, कार में एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत होते हैं, तो कहाँ रोकना है, कितना रोकना है, कितने समय पर रोकना है, तो ऑटो ऑटो जो ऑटो ड्राइव होती है जिसमें कोई ड्राइवर नहीं होता है, जो कार ऑटोमेटिक चल रही है, जैसे टेस्ला ने चलाने की कोशिश की, तो उसमें भी इस टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं। कम्युनिकेशन, भाई साहब हम अपना मैसेज भेज रहे हैं, किसी किसी व्हाट्सएप पर भेज रहे हैं या टेलीग्राम पर भेज रहे हैं, तो एक साथ तो ऐसा ऐप बनाया गया है, कई जगह भेजते हैं लोग। आप बताओ व्हाट्सएप पर कितने लोग मैसेज, अभी हमने आपसे बात की, इतनी देर में हजारों करोड़ों लोगों ने व्हाट्सएप पर बात कर रहे होंगे, और बताओ आपने आज खाना क्या खाया, अब किसको मैसेज भेजना है, कहाँ भेजना है, तो सही तरीके से जाना चाहिए ना। वहां पर भी इस टेक्नोलॉजी मीन्स कम्युनिकेशन में भी इस टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। तो ये पता होना चाहिए, इसके कई जो जैसी इसकी प्रिसीजन है वैसे इसको यूज कर सकते हैं। समझ गए? चलो आगे ये, ये आपको समझ गए होंगे। और क्या है कि ये है क्या, ये क्या है जो हम बात करें व्हाइट रैबिट जो टेक्नोलॉजी है वो क्या है, ईथरनेट बेस्ड नेटवर्क है। एक नेटवर्क क्रिएट करता है जिससे क्या होता है, सिंक्रोनाइजेशन हो जा रहा है प्रिसीजन बेस में और पिको सेकंड में होता है। तो पिको सेकंड में होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, मतलब बहुत ज्यादा कम सेकंड में, नैनो सेकंड्स में ऐसा हो जाता है। इतना ही आपको जानना है और कुछ जानने की जरूरत नहीं। अब हम अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा current affairs की बात करते हैं वो है plastic, plastic waste management amendment rules 2024। हमने इसको शायद आपको याद हो कि लास्ट से लास्ट जो हमारे current affairs थे हमने उसमें इसका डिस्कशन किया था कि प्लास्टिक वेस्टेज जो हमारा plastic waste management amendment rules 2024 आए, इसमें क्या किया गया, हमें अपने पॉल्यूशन को घटाने के लिए हमको नए नए रूल्स बनाने की जरूरत है। तो ये आप पहले पढ़ चुके, तो हम शॉर्ट तरीके में बता देंगे कि इसमें क्या-क्या किया गया है कि जितने भी इंपोर्टर है, कोई भी प्लास्टिक बाहर से मंगा रहा है, चाहे चाइना से मंगाए चाहे कहीं से मंगाए, तो उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि जितनी प्लास्टिक मंगा रहा है उतना कलेक्ट भी करे। चाहे कोई प्रोड्यूसर है जो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है कोई, कोई प्लास्टिक, तो भाई साहब इस प्लास्टिक को कलेक्ट भी करे। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए कि कोई प्रोड्यूस कर रहा है, चाहे इंपोर्ट कर रहा है, या कोई किसी की ब्रांडिंग अपनी प्लास्टिक की कर रहा है, तो उस ये पॉल्यूशन को रोकने के लिए तो ये जरूर आपको इसका लिखना है। जरूर आपको इतना प्रीलिम्स में तो इससे क्वेश्चन नहीं आता, प्रीलिम्स में आएगा तो ये आएगा कि बताओ प्लास्टिक से रिलेटेड कौन सा रूल है, कब आया था। तो भाई साहब सबसे पहले ये 2016 में आया था। Plastic, plastic waste management rules कब आए थे ये पता होना चाहिए प्रीलिम्स में, बस 2016 में आया था, ये पूछा जा सकता है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है मेंस में पूछा जा सकता है, तो मेंस में कैसे इसको यूज कर सकते हो, मेंस में जो भी इससे रिलेटेड और भी बात कर लेते हैं कि प्लास्टिक के ऊपर या पॉल्यूशन के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आता है, पॉल्यूशन के ऊपर या प्लास्टिक के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आता है, तो भाई साहब पॉल्यूशन तो पता है, तो जितने भी इनिशिएटिव हैं, जितने भी इनिशिएटिव हैं वो इनिशिएटिव आपके तुरंत दिमाग में होना चाहिए। कौन कौन से इनिशिएटिव हैं, तो पहला तो आपको पता हो गया, पहला आपको इनिशिएटिव पता होना चाहिए रीप्लान। क्या है रीप्लान? तो रीप्लान किसने स्टार्ट किया है, मतलब reducing the plastic, reducing the plastic. तो रीप्लान किसके द्वारा स्टार्ट किया गया है, ये के वी आई सी के द्वारा, समझ गए, Khadi and village industry commission के द्वारा किया गया है, ये पता होना चाहिए। फिर आपने देखा होगा India plastic pact, India plastic pact, India plastic pact, ये प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, लेकिन मेंस में आप ये इनिशिएटिव लिखो। इंडिया प्लास्टिक पैक्ट किसके द्वारा किया गया है, इंडिया प्लास्टिक पैक्ट, ये भी पता होना चाहिए। Confederation of Indian industries, CI and क्या है, world wild life fund for nature, इसके द्वारा किया गया। ये प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। और क्या है, और क्या है, और बताओ। यूएन पैक्ट है, UN pact for, UN pact, UN pact for plastic, UN pact for plastic. तो ये सब इनिशिएटिव भाई साहब आपको पता होना चाहिए कि कोई भी प्लास्टिक से रिलेटेड मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो इन इनिशिएटिव का नाम लिखना है, समझ गए ना। तो ऐसा पूछा जा सकता है, बताओ कि हम प्लास्टिक बहुत ज्यादा, हाँ आप, आप इंटरव्यू देने जा रहे हो और ये पूछा जा रहा है बताइए कि प्लास्टिक आज की बहुत समस्या है, आप भी आज आए होंगे, आप यहाँ पर इलाहाबाद में प्रयागराज में रुके होंगे तो बहुत कुछ देखा हो, तो आप बताइए आज आपने कितना प्लास्टिक पॉल्यूशन किया है। तो आप एक ऑनेस्ट वे से आंसर दो कि सर सच बताएं आज सर हम सुबह सुबह नाश्ता करने गए थे तो मेरा खाना तो खाने का तो मन नहीं कर रहा था, कल भी सर मैं खाना खाया था रात में, तो जिस होटल में गया तो सर वहां पर उसने प्लास्टिक के उसमें दिया, समझ गए, तो सर वहां पर पॉल्यूशन हुआ। फिर मैंने सर मन किया कुछ चलो मंगा लेते खाने का, तो सर जब मैंने जोमेटो से ऑर्डर किया तो सर उसमें पॉलीथीन पता नहीं क्या क्या चम्मच से लेके सब प्लास्टिक ही था। तो मैं सोच भी रहा था कि कितना प्लास्टिक पॉल्यूशन हो रहा है, तो सर एक परसेंट तो बहुत ज़्यादा कर रहा है। तो सर लेकिन ये सब ठीक है, ह्यूमन एक होता है, उसको बहुत से, बहुत से रिसोर्सेज का ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि एक समझदार इंसान जितने कम प्लास्टिक का यूज़ करे उतना ही अच्छा है। तो सर हम बात करें इसलिए, इसलिए हमारी गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिए हैं। सर रीप्लान एक इनिशिएटिव है जिसमें कि के वी आई सी ने किया है, जिसमें सर एक और हम बात करें हमारी इंडस्ट्रीज हैं जो प्राइवेट इंडस्ट्रीज हैं वो भी हमारे प्लास्टिक, प्लास्टिक पॉल्यूशन को घटाने की बात कर रहे हैं, जिसमें sir आ, India pact आ, आ, for plastic ये भी किया गया है, जिसमें सी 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 आई आई और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने इसको सर किया है। तो ये आपके आंसर एक ऑफिसर की तरह लगते हैं और ऐसा लगता है कि इस पर्सन को कितनी नॉलेज है भाई। तो बस यही तो पढ़ना है। अब हम भाई साहब, अब किसी को क्वेश्चन पूछा गया तो बताइए भाई साहब अंशुल सिंह, आप बताइए आज आप इंटरव्यू देने आए, आप बताइए प्लास्टिक पॉल्यूशन को कैसे कमा करना है, कम करना है। आप ये पता नहीं कौन कौन सी कहानी सुना रहे हैं कि हाँ सर मेरी मम्मी भी पॉल मेरी प्लास्टिक को बहुत कम कर रही है, मैं भी बहुत कम करता हूँ, मेरी गर्लफ्रेंड है मैं उसको बोलता हूँ कोई ऐसा प्रोडक्ट मत खरीदो जो जिसमें प्लास्टिक पॉल्यूशन होता हो। बोलेगा अरे यार इसको एक इनिशिएटिव पता नहीं है, एक इनिशिएटिव पता नहीं है, एक भी इनिशिएटिव बता देते, अरे यही लिख देते भैया नहीं याद है कि ए, क्या बोलते हैं सिंगल यूज प्लास्टिक ही लिख देते कि sir single use plastic, single use plastic initiative लिया गया है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, सर अभी स्टार्ट किया एक जुलाई से इसको इंप्लीमेंट करना है, ऐसे आंसर दिए जाते हैं, समझ गए। जब हम तैयार होकर नहीं जाते हैं तो फिर ऐसे ऐसे आंसर देते हो, फिर समझ जाओ, फिर सामने वाला सोचता है कि यार नहीं ये ऑफिसर लायक नहीं है, इसको ऐसा चलो एवरेज मार्क्स दे देते हैं साठ मार्क्स, लेकिन जब अच्छे आंसर देते हो तो सत्तर मार्क्स मिलते हैं आपको, सत्तर प्लस मिलते हैं, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया, और क्या और भी आपको बता देते हैं, और इनिशिएटिव क्या है भाई साहब, एक और लिख देते हैं, extended, extended, extended प्रोड्यूस एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी, ये किसके द्वारा, किसके दो, किसमें, किसके थ्रू बना है, ये किसके थ्रू बना है भाई साहब, ये 2000 जो एक्ट 16 आया, 2016 एक्ट है उसी के थ्रू बना है। प्लास्टिक मैनेजमेंट 2016 रूल्स हैं उसी के थ्रू बना है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी, कि जो भी इसको प्रोड्यूसर कर रहा है उसकी जिम्मेदारी है कि भाई साहब प्लास्टिक को कम किया जाए। तो ये सब इनिशिएटिव लिखो, आपका मेंस ऐसे ही तैयार हो जाएगा। मेंस को तैयार करने के लिए अलग से जरूरत नहीं पड़ती है, प्रीलिम्स के साथ ही चलता है पैरेलल, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। तो ये सब हमने बता दिया है आपको, अच्छे से समझा दिया है सब। ये देखो कौन कौन से अदर इनिशिएटिव हैं, कर्व प्लास्टिक वेस्टेज, स्वच्छ भारत मिशन के बारे में लिखो, भारत प्लास्टिक समझौता जो मैंने आपको बता दिया, इंडिया प्लास्टिक पैक्ट किस किस के द्वारा है, सी आई आई यहाँ पर नहीं इन्होंने लिखा है लेकिन मैंने आपको समझा दे रहा है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इसके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है, ये पता होना चाहिए। प्रोजेक्ट रीप्लान ये पता होना चाहिए, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, के वी आई सी के द्वारा है, ठीक है। और क्या है, यूएन प्लास्टिक कलेक्टिव, ये भी आपको पता होना चाहिए, गो लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट, ये सब पता होना चाहिए, किस किस ने स्टार्ट किया, ये आपको सब लिखने हैं, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। अब हम आ जाते हैं कच्चा ठीबू आइलैंड के बारे में बात करेंगे कि भाई साहब ये न्यूज में है, समझ गए। पारुल गौतम जी बोल रहे हैं सर इंटरव्यू में कितने मार्क्स क्वालिफाई होते हैं? क्वालिफाई का कोई दिक्कत नहीं है, आपको जीरो मार्क्स मिल जाए, लेकिन आपके मेंस में बहुत अच्छे मार्क्स हैं तो भी सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन एक एक मार्क्स आपका आगे बढ़ता है तो आपकी उतनी अच्छी रैंक बनती है, उतनी अच्छी आपको सर्विस मिलने की अच्छी है। आप बताओ आपको साठ मार्क्स मिले इंटरव्यू में और आप देखा आप एसडीएम नहीं बने, दो मार्क्स से ले गए, लेकिन आपके सत्तर मार्क्स आ जाते तो एसडीएम बन जाते। तो एक एक मार्क्स को कैसे बढ़ाया जाता है, यही तो, यही तो भाई साहब कॉम्पिटिशन है। कॉम्पिटिशन में यही दिक्कत है, जहां एक मार्क्स बढ़ाया जाए, जहां घटा जाए, वो सबसे बड़ी बात है। समझ गए, समझ गए। चलो आगे समझ में आ गई ये चीजें आपको समझ में आना चाहिए कि कच्चा ठीबू की हम बात करें तो कच्चा ठीबू की बात करते हैं तो ये भाई साहब ये जो आइलैंड है इसकी हम बात करते हैं, ये कहाँ है? देखो ये इंडिया है, ये हमारा तमिलनाडु है, तमिलनाडु की हम बात करते हैं, ये हमारा रामेश्वर है, और ये हम बात करते हैं पाक स्टेट है, और ये श्रीलंका का जफना एक आप देख सकते हो जफना रीजन है, और ये श्रीलंका। तो ये आप देखोगे ये कच्चा ठीबू है। तो कच्चा ठीबू हमेशा न्यूज में रहता है और ये पूछा भी जा सकता है कि बताइए कच्चा ठीबू, हम कच्चा ठीबू की बात करें कि कच्चा ठीबू जो आइलैंड है बताओ कहां पर है, किन दो देशों के बीच में? तो भाई साहब श्रीलंका और इंडिया के बीच में। ये प्रीलिम्स में आ सकता है। चलो और क्वेश्चन क्या बन सकता है प्रीलिम्स में, ये बताइए कच्चा ठीबू आइलैंड कौन से, कौन से, कौन से सी में आता है? भाई साहब ये इंडियन ओशियन में आता है। कुछ तो लोग इसको अटलांटिक ओशियन लगा के आ जाएंगे, कुछ तो बोलेंगे भाई साहब कच्चा ठीबू नाम है तो लगा पैसिफिक में होगा, जहां पर जापानीज नाम लग रहा है, ये तो हमें समझ गए। तो ये इंडियन ओशियन में है और श्रीलंका और इंडिया के बीच में बहुत ज्यादा इसके चक्कर में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। कच्चा थीवू भारत और श्रीलंका के बीच पाक जल पाक जल डमरू मध्य में स्थित एक निर्जन द्वीप है, ये आपको पता होना चाहिए। मतलब यहाँ कोई पर्सन नहीं रहता है, कोई भी इंसान यहाँ नहीं रहता है, बस ऐसा ही है, खाली है। इसलिए यहाँ पर न्यूज में रहता है कि भाई साहब ये तमिलनाडु के हमारे जो रामेश्वर के लोग हैं यहाँ मछली मारने चले जाते हैं और इनकी जो नेवी आती है इनको पकड़ के जेल में डाल देती है। तमिलनाडु वाले इतना गुस्सा होते हैं कि हम यहाँ मछली मारने पकड़ने जाते हैं, हम प्राचीन काल से यहाँ मछली मारते थे और ये श्रीलंका वाले बहुत ज्यादा बन रहे हैं, अब हमको पकड़ के ले जा रहे हैं। फिर इंडियन, फिर, फिर क्या तमिलनाडु की गवर्नमेंट बोलती है इंडियन गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ किया जाए। तो क्या क्या किया गया था देखते हैं। तो इसका हम देख लेते हैं कि इसका हिस्ट्री देख लेते हैं। तो हुआ क्या कि हम बात करेंगे जब हमारी प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी, प्राइम मिनिस्टर जो इंदिरा गांधी थी, हम बात करते हैं ये 1974 के आसपास की बात है। 1974 की बात करें, 1974 की बात करें, 1974 में जो हमारी प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी, उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने इस, इस, इस आइलैंड को भाई साहब श्रीलंका को सौंप दिया कि ये आपका है। तो इससे तमिलनाडु का जो गवर्नमेंट है बहुत गुस्सा हुआ था कि हमारे लोकल जो हमारे फिशरमैन हैं, ना उनसे पूछा, ना कोई इनसे सजेशन लिया, ना इनसे कोई डिसीजन लिया, ना इनसे पूछा और पकड़ा दिया, समझ गए। तो श्रीलंका बोलता है ये मेरा है, लेकिन लोकल जो लोग हैं उनको इसकी नॉलेज ही नहीं है कि हम प्राचीन काल से हम मछली मारते चले आ रहे हैं, ये वो समझते हैं ये मेरा है, समझ गए। तो इस चक्कर में क्या हो जा रहा है, कंफ्यूजन हो जा रहा है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। और अभी तक ये देखोगे दोनों देशों ने ब्रिटिश शासन के दौरान इस द्वीप पर दावा किया था कि ये मेरा है, मेरा, लेकिन इंदिरा गांधी ने थोड़ा रिलेशनशिप सही करने के लिए इस द्वीप को किसको पकड़ा दिया, श्रीलंका को, कि लो ये आपका है। ये आपको पता होना चाहिए। तो कच्चा दीपू का ये आपको पता है कि स्थानांतरण भारत में विवाद और बहस का विषय रहा है, समझ गए। हम बात करें जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है वो हमेशा बोलती रहती है कि कच्चा थीवू को आपने गलत दे दिया, उनको बिना समझौता जो किया, हमारे, हमारे लोगों से पूछा ही नहीं। ये आपको बस इतना पता होना चाहिए और ज्यादा जानने की कोई जरूरत नहीं है। मेंस में क्वेश्चन आ जाता है, मेंस में क्वेश्चन आ जाता है कि भारत और श्रीलंका के आपको क्या बताने हैं, रिलेशनशिप बताने हैं। तो बायलेटरल ट्रेड की बात करो, सब पॉजिटिव पॉजिटिव बात करो, हमारा ट्रेड इतना अच्छा है, हमारे रिलेशनशिप बहुत अच्छे हैं, बुद्धिज्म के थ्रू अच्छे हैं, हमने, हमने बहुत से पोर्ट बनाने की वहां पर आ, कोशिश की है, हम, हमने यहाँ पर इनको सपोर्ट देने की बात की है, स्विप, स्विप के थ्रू, स्विप के थ्रू सपोर्ट देने की। लेकिन कंसर्न में आपको लिखना है तो कंसर्न में क्या लिखना है, चलो क्वेश्चन करा देते हैं, चलो आपको एक होमवर्क देते हैं। होमवर्क ये है, होमवर्क ये है कि क्वेश्चन आ जाता है इंडिया, इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में, श्रीलंका के बीच में रिलेशन बताना है और क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंडिया और श्रीलंका के रिलेशन के बारे में कमेंट करो। ये जो क्वेश्चन आ जाता है ये आईआर का है, इंटरनेशनल रिलेशन का क्वेश्चन है और पूछा भी जाता है। एक क्वेश्चन ऐसा आएगा, चाहे वो यूएसए से रिलेटेड हो, चाहे रशिया से रिलेटेड हो, चाहे चाइना से, एक क्वेश्चन आएगा, हो सकता है श्रीलंका का आए। तो आपको सब बता देना है कि हमने स्वेप के थ्रू क्या है, इनको भाई साहब पैसा दिया है, कितना दिया है, कितना दिया है बताओ, कितने दिया है, वन बिलियन डॉलर दिया है, कितना दिया है। कोई भी आपको डेटा है यहाँ पर डेटा लिख देना है, ठीक है, डेटा लिख देना है, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। एक तो ये हो गया ट्रेड के रूप में हो गई हमारी। हम बात करें हमारी जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज उसका नाम लिख देना है, तो कौन सी एक्सरसाइज है नाम आपको लिख देना है कि कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है हमारी इंडियन आर्मी में और इनके श्रीलंका के बीच में। चलो ठीक है, बाइलेटरल ट्रेड हमारा क्या है ये आपको लिखना है। बाइलेटरल ट्रेड, बाइलेटरल ट्रेड जो है सबसे ज्यादा श्रीलंका से इंडिया से होता है, ये आपको पता होना चाहिए। चौथा है आपको क्या लिख देना है, बाइलेटरल ट्रेड हो गई कि बुद्धिज्म, जो हमारा बुद्धिज्म है, हमारे, हमारी बुद्धिज्म है, ये हमारे रिलेशन को और अच्छे से कल्चरल तरीके से हमें कनेक्ट करता है, ये बात कर देना है, समझ गए, कल्चरल तरीके से कनेक्ट कर। अब आपको कंसर्न लिख देना है, कंसर्न क्या है, समस्याएं क्या है, क्या है भाई साहब हमारे इंडिया के रिलेशनशिप में और उसमें। तमिल रिफ्यूजीज के बारे में आपको लिखना है, तमिल रिफ्यूजीज वाले बहुत से न्यूज में रहते हैं भाई साहब, वहां पर जो लोग हैं उनको ब-, तमिल रिफ्यूजीज को बहुत गलत तरीके से क्या किया जाता है, गलत तरीके से भाई साहब आप समझ सकते हो, आ, उनको सही तरीके से जो रेस्पेक्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है, ये आप लिख सकते हो। दूसरा क्या है कि अभी हमने बात की कच्चा ठाबू की, भाई साहब कच्चा थी-, ठीबू आइलैंड की, तो उस आइलैंड की भी बात आपको लिख देनी है कि इस आइलैंड की भी लड़ाई चल रही है, ये पता होना चाहिए। और क्या कंसर्न होना चाहिए, चाइना का, चाइना का प्रेजेंट, चाइना की, चाइना प्रेजेंस भी हमारा एक कंसर्न है कि भाई साहब चाइना अपनी म-, मौजूदगी बहुत बढ़ा रहा है, हम्बनटोटा पोर्ट है उसको बना रहा है, समझ गए। तो ये चीजें आपको अच्छे से कनेक्ट कर देनी है। ये अब देखो, अब इसके लिए अलग से पढ़ाई करने की जरूरत थी क्या, हमने current affairs पढ़ा, साथ साथ में हमारा इंटरनेशनल रिलेशनशिप तैयार हो गया, ये दिमाग में चलती हैं। अब इसको कोई याद करने की जरूरत नहीं। तमिल रिफ्यूजीज की दिक्कत है, कच्चा ठीबू आइलैंड की दिक्कत है, चाइना का प्रेजेंस हो रहा है, चाइना ने वहां पर एक स्पाइसी, एक समझ गया सॉरी, एक, एक, एक आपने देखा उसने अपना एक, एक समुद्री जहाज भी भेजा है, समझ गए, जो, जो सीक्रेट वे से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है। हम्बनटोटा को कौन कर रहा है, चाइना ही कंस्ट्रक्ट कर रहा है, कंस्ट्रक्शन वहां पर कर रहा है। ये सब आपको अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके से आपको लिखना है और पढ़ना है। अब हम आगे की बात करते हैं, अब हम बात करते हैं nuclear energy summit. Nuclear energy summit बहुत ज्यादा न्यूज में है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि ये जो न्यूक्लियर एनर्जी समिट है ये आपके प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो ये कहां पर हुई थी, ये ब्रसेल्स में हुई थी, एक्सपो में, ये भी पता होना चाहिए। किसके द्वारा चेयर्ड की गई थी, तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ बेल्जियम के द्वारा की गई थी। प्राइम मिनिस्टर ऑफ बेल्जियम इसमें प्रेजेंट थे और डायरेक्टर जनरल ऑफ आईईए, समझ गए, आईएईए इसके डायरेक्टर यहां पर प्रेजेंट थे, ये आपको पता होना चाहिए। ये क्यों है, ये किसका है, तो इसका जो इंक्लूजन है, तो न्यूक्लियर एनर्जी को ट्रिपल करना था। मैंने लास्ट वाले current affairs में पढ़ाया था कि न्यूक्लियर एनर्जी को ट्रिपल करना है, वो कहां पर करना है, ग्लोबल स्टॉक टेक कहां पर हुआ था, ग्लोबल स्टॉक टेक कहां पर हुआ था, ये कोप 28 में हुआ था। जो कहां पर हुआ था बताओ, जो कोप 28 था वो कहां हुआ था बताइए, कोप 28 कहां पर हुआ था, तो कोप 28 में क्या हुआ था, ये बात की गई है कि हमारा ग्लोबल, जो ग्लोबल स्टॉक टेक है उसमें हमें न्यूक्लियर एनर्जी को तिगुना करना है। कब तक तिगुना करना है, 2050 तक।
ट्रिपल करना, जिससे क्या होगा, हमारा ग्लोबल वार्मिंग है वो कम हो। तो भाई साहब ये यूएई में हुआ था, दुबई में हुआ था, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन पूछा जाए प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है जो थोड़ा डीप है, बहुत से लोग उसको गलत कर सकते हैं। क्या क्वेश्चन बन सकता है कि भाई साहब ये बताओ कि कौन सा कोप हुआ था जिसमें न्यूक्लियर एनर्जी को ट्रिपल करने की बात की गई थी, या ग्लोबल स्टॉक टेक कहां पर बना था, कौन से को कोप में बना था, तो कोप 28 में बना था। तो ये आपको रिसर्च करने की जरूरत है, सर्च करने की जरूरत है इस पर, तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए, समझ गए। तो ग्लोबल जो ग्लोबल स्टॉक टेक की बात करें तो ये कहां पर बना था, यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट चेंज जो कॉन्फ्रेंस हुआ था कोप 28 हुआ था, वो कहां पर हुआ था, दुबई में हुआ था 2023 में, वहां पर इसकी बात हुई थी। ये बस इतना ही याद करने की जरूरत है और ज्यादा न्यूक्लियर एनर्जी बढ़ाने की जरूरत है, इतना ही आपको जानना है। अब हम देख लेते हैं आरबीआई की अभी नब नाइनटीन्थ, समझ गए, नाइनटीन्थ आप समझ सकते हो सेरेमनी थी। तो क्या था इसमें, तो आरबीआई कब बना था भाई साहब, ये बना था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब बना था, 1934 में बना था। और ये कब इसका ऑपरेशन हुआ था, 1 अप्रैल 1935 में इसका ऑपरेशन में इसने अपनी तरीके से काम करना स्टार्ट कर दिया था, ये पता होना चाहिए। ये बना कब था, तो पहले ये प्राइ-, प्राइवेट कंपनी थी अंग्रेजों के द्वारा, लेकिन इसको बाद में नेशनलाइज्ड कब किया ये भी आपको पता होना चाहिए। नेशनलाइज्ड इसको किया मतलब इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट का पार्ट बन गई थी उन्नीस सौ उनचास में। ये जो आरबीआई है किस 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 कमीशन, किस किस के रिकमेंडेशन से बना था, किस कमीशन के रिकमेंडेशन से बना था, तो हिल्टन यंग कमीशन के रिकमेंडेशन से बना था। ये प्रीलिम्स में कई बार पूछा जा चुका है, मैच करके पूछा जा चुका है कि भाई साहब ये बताओ कि ये बताओ कि आरबीआई किस किस रिकम, किसके रिकमेंडेशन से बनी थी, अंग्रेजों ने बनाई थी, अंग्रेजों ने इंडिया में कुछ अच्छे काम भी किए थे, भाई साहब आरबीआई बना के चले गए, समझ गए। अंग्रेज क्या कर गए, हमारी, हमारी, हमारी रेलवे सिस्टम को भी बना के चले गए, हमारे डाक सिस्टम को भी बना के चले गए, पोस्टल सिस्टम को भी बना के, तो डेवलपमेंट भी किया है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन वही बात है कि कोई भी चीज में अच्छाइयां और खराबियों का कंपेयर करना चाहिए। खराब कितना किया, अच्छा किया, अच्छा तो किया लेकिन अच्छे के कंपेयर में खराब इतना किया ना, तो फिर हम अच्छाइयों को भूल जाते हैं कि नहीं भैया, समझ गए। तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए अच्छे से। हिल्टन यंग कमीशन के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। श्री मोदी जी ने क्या किया है, 90 भाई साहब इनकी साल हो गई है आरबीआई की, तो 90 रुपए का भी एक नोट छापा है इनके भाई साहब, किसके लिए, कॉमेमोरेटिव कॉइन भी इनको 90 साल का। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि बताओ आरबीआई के लिए अभी मोदी जी ने कितने रुपए का नोट छापा है, 10 रुपए का, 20 रुपए का, 30 रुपए का, 35 रुपए का। अब जो लोग ध्यान से नहीं पढ़ते हैं, यहाँ पर बस बातें करने आते हैं, वो सोचेंगे मोदी जी नोट छापेंगे, मोदी जी ने बोला अच्छा 10 रुपए का किया होगा, चलो गवर्नमेंट को 10 रुपए का। अरे भाई साहब जो नोट छापा उसका रीजन होगा ना, 90 इसलिए छापा, 90 साल हो गई भाई साहब आरबीआई को, तो 90 रुपए याद आपको याद रहना चाहिए कि 90 साल हो गई तो इसलिए 90 रुपए छापा। आरबीआई एट 90 देख रहे हो, आरबीआई एट 90 की बात हो रही है, भारतीय रिजर्व बैंक।
और देख लेते हैं international year of millets, international of year, international year of millets की हम बात करें तो 2023 को बनाया गया है, कई बार बातें की गई हैं। अब इसके बारे में देख लेते हैं कि ये जो सिग्निफिकेंट है इसकी, इस ईयर के बारे में क्या है। तो जो मिलेट्स 2023 है took place at the F A headquarter Rome Italy. तो food agriculture, food and agriculture organisation का जो हेडक्वार्टर है कहां पर है ये भी पता होना चाहिए, रोम इटली में है, समझ गए। तो ये इनकी क्लोजिंग सेरेमनी मनाई गई थी अभी इस, इसी की इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स की क्लोजिंग सेरेमनी मनाई गई थी। क्लोजिंग सेरेमनी का मतलब कोई प्रोग्राम होता है स्टार्ट, समझ गए, समझ गए। जब हप्पू, हप्पू भैया ने शादी की थी तो पहले तो भाई साहब हल्दी फल्दी लगती है, फिर बाद में क्या करते हैं क्लोजिंग सेरेमनी मेहमानों को बुला के, तो कोई भी, कोई भी इनिशिएटिव होता है तो उसकी क्लोजिंग सेरेमनी भी होती है। तो भाई साहब इसकी भी क्लोजिंग सेरेमनी कहाँ हुई है, तो ये देख सकते हो एफ ए ओ के हेडक्वार्टर्स में रोम इटली में हुई है, समझ गए, रोम इटली में हुई है, ये आपको पता होना चाहिए। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स कब था, 2023 था। प्रीलिम्स में पूछने के बहुत चांसेज हैं, हजार गुना चांसेज हैं। किसने इसको स्टार्ट किया था, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स किसने बनाने की कोशिश की थी, तो ये भाई साहब इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स जो था इंडिया द्वारा, इंडिया द्वारा ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में रखा गया था, समझ गए, समझ गए कब रखा गया था, मार्च 2021 में। और यूएन हम बात करें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको डिक्लेयर कर दिया था इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, समझ गए। तो ईयर ऑफ मिलेट्स की हम बात करें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको अप्रूव किया था, यह भी पता होना चाहिए। क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि जो हमारा जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स है किसने अप्रूव किया था, तो ये किसने किया था, आप समझ सकते हो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने किया था। कर लोगे, क्लियर हुआ, इतना ही आपको जानने की कोशिश है। अब हमारा मिलेट्स में क्या क्या आता है, इसमें मिलेट्स में बाजरा आता है, ज्वार आता है, रागी आता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये बहुत न्यूट्रिएंट्स इसको माने जाते हैं। इंडिया में जब ग्रीन रिवोल्यूशन नहीं आया था उससे पहले 20% आप समझ सकते हो बाजरा ये सब होते थे मिलेट्स, लेकिन जैसे ही ग्रीन रिवोल्यूशन आया, ग्रीन रिवोल्यूशन आने से क्या हुआ, लोगों ने क्या किया, केवल गेहूं करना स्टार्ट किया, लोगों ने और करना क्या स्टार्ट कर दिया, लोगों ने धान करना स्टार्ट कर दिया और बाजरा को तो भूल ही गए बेचारे, समझ गए। बाजरा को तो ऐसे भूल गए जैसे आप समझ सकते हो कि हप्पू भैया जैसे एक चंदन जी को भूल गए, मुन्ना भैया को भूल गए, समझ गए। जब हमारी पेड क्लास होती थी दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, अब तो बात ही नहीं करते ये लोग, ठीक है। तो आप समझ सकते हो ये चीजें आपको अच्छे से समझ में आ आना चाहिए। क्लियर हुआ, चलो आगे चलते हैं। बाजरा में क्या क्या आता है देख रहे हैं, ये सिर्फ डिफरेंट टाइप के सब मिलेट्स में आते हैं, बाजरा, रागी, ये सब, ठीक है, ये क्लियर होना चाहिए। चलो मेघयान की हम बात कर लेते हैं। मेघयान, मेघयान 2024 की बात करें तो ये आपको पता होना चाहिए कि मेघयान जो 24 है, मेघयान 24 है, ये क्या है। तो मेघयान 24 की हम बात कर लेते हैं तो ये क्या है, सेमिनार है। किसके सेमिनार, इसको किसने कंडक्ट किया है, तो ये वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे है जो मार्च, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल जो डे है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे है, मार्च 23 को मनाया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। उसी के मकसद पर ये एक, एक, एक समझ सकते हो सेमिनार किया गया था। ये क्या है, सेमिनार है क्या? ये मेट्रोलॉजिकल एंड ओशिनोग्राफिक एक सेमिनार था जिसमें नॉलेज को शेयर करना था कि भाई साहब कैसे नॉलेज होनी चाहिए, समझ गए। नॉलेज होती नहीं, जब कोई, कोई सेमिनार होता है उसमें लोग भाषण देते हैं, दूसरे जी का भाषण देते हैं, समझना। ये जो कौन है ये मिस पांडे, ये मिस पांडे को क्या दिक्कत है, पढ़ने नहीं आता है क्या? ये आपस में लड़े जा रहे हैं, इंडिया पाकिस्तान बना लिया है। चलो भाई साहब लड़ाई करते हैं यहाँ पर, बहुत सही, लड़ो लड़ो, थोड़ा लड़ लो, पढ़ तो पढ़ाई बाद में कर लेंगे। युगन सर की क्लास से मस्त रहो, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा अच्छे से लड़ो, लड़ाई किया करो तो एकदम ऐसे करो, मजा आना चाहिए। जैसे, अ, मूवी देखिए, क्या बोलते हैं, दंगल मूवी देखिए, वैसे लड़ाई करो। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो भाई साहब चलो, पढ़ने वाले पढ़ो अच्छे से, लड़ने वाले लड़ने दो, कोई तो होना चाहिए। ये भाई साहब संसार है, इस संसार में हर काम होने चाहिए। भगवान श्री कृष्ण भी बोल रहे हैं कि संसार में शांति भी नहीं रहे, लड़ाई भी होनी चाहिए, झगड़े भी होने चाहिए, लड़ो अच्छे से लड़ो, पढ़ने वाले पढ़ेंगे और लड़ने वाले यहाँ लड़ रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग आ जाते हैं ये लोग। चलो और देख लेते हैं, ये आपको पता होना seminar share knowledge and insights on weather, कि आपको जो वेदर की बात करें उस पर इंसाइट्स मिलेंगे कि कैसे मौसम बदल रहा है, क्लाइमेट चेंज कैसे हो रही है, ये किसके द्वारा किया गया था ये पता होना चाहिए कि कंडक्टेड किसके द्वारा हुआ था। तो school of naval oceanology and meteorology ये आपको पता होना चाहिए, और Indian naval meteorological analysis centre. तो ये आपको प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि मेघयान अभी एक, एक सेमिनार हुआ था, वो किसने किया था, पूछने के बहुत कम चांसेस हैं, बस आप ऐसी पता कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका थीम क्या था, at the front line of climate action. Theme भी आप लिख सकते हो, ज्यादा ये current affairs ना इंपॉर्टेंस नहीं है, ज्यादा जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि इंदिरा क्या है, Indian naval dynamics research for weather analysis. तो इंदिरा की हम बात करें तो ये क्या है, नवल डायनामिक्स, हमारे जो समुद्र में हमारी जो नेवी रहती है उनको एक इंफॉर्मेशन मिले कि हमारा वीदर कैसा है, समझ गए, वीदर कैसा है उसके बारे में, वेदर के बारे में आपको बताना है कि ये इंफॉर्मेशन दे देगा कि वेदर होता कैसे। फिर ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है, इंदिरा की हम बात करें तो इंदिरा जो विशाख के द्वारा किया गया है, ये क्या है, भास्कर आचार्य, समझ गए, भास्कर Bhaskaracharya National Institute for Space Application and Geo Informatics in coordination with Directorate of Naval Oceanology and Meteorology Indian Navy. तो इंदिरा के बारे में प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, ये आपको बात करनी है। मतलब इंदिरा को भी इस सेमिनार में इसको दिखाया गया था, इंदिरा भी समझ गया, इंदिरा को इस जो मेघयान सेमिनार हुआ था उसमें इसको दिखाया गया था। सिंपल हम लेमैन की भाषा में बात करें, एक सेमिनार हुआ था भाई साहब, किसमें वेदर के बारे में जानना है, मौसम के, मौसम विभाग के बारे में इंफॉर्मेशन बढ़ानी है। क्यों बनानी है कि ट्वेंटी थर्ड को मार्च को क्या मेट्रोलॉजिकल डे मनाया जाता है, समझ गए। इसमें इस इंदिरा को भी क्या जाता है, इंदिरा एक क्या है कि Indian naval dynamics research for weather analysis, एक समझ सकते हो टेक्नोलॉजी है, इतनी बात पता होना चाहिए। अब वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता होना चाहिए, ये स्पेशलाइज्ड और एजेंसी है किसकी, यूनाइटेड नेशंस की, हमने इसकी बात की है। इसका हेडक्वार्टर बताओ कहां पर है, इसका हेडक्वार्टर बताइए। पिछली हमने क्लास में इसको बताया था, पिछली क्लास में हमने इसको बताया था कि इसका हेडक्वार्टर कहां है, बताइए। डब्ल्यू एम ओ का हेडक्वार्टर कहां है, बताइए। डब्ल्यू एम ओ का हेडक्वार्टर कहां है, डब्ल्यू एम ओ का हेडक्वार्टर कहां है, बताइए, बताइए, बताइए। आप लोग बहुत जैसे कभी कभी बोलते हो, आप, आप पेड क्लास में भी बोलते थे, मैं देखो मैं अपना व्हाट्सअप नंबर किसी को नहीं देता हूँ, आप कई लोग मांगते भी हैं, मैं नहीं दूंगा। रीज़न क्या है, हमारे रीज़न ये है कि मैं अभी पढ़ता भी हूँ, जो आपको जो भी दिक्कत होती है टेलीग्राम पर आप कनेक्ट होइए। होता क्या है कि आप कई सोशल मीडिया पर आ, आप आ जाओगे तो फिर बहुत दिक्कतें होती है। लोग, लोगों को क्या लगता है, एक बार नंबर कभी भी कॉल लगा ऐसा लगता है योगन सर तो फ्री हैं, सर हमारे घर में दिक्कत है, सर चूहा निकल आया है, अरे भैया हम क्या करें, वो समस्या को तो आप ही सॉल्व कर सकते हो। तो फिर बहुत दिक्कत हो जाती है, एक पर्सन को नहीं कॉन्टैक्ट दे सकते, देना होगा तो फिर सबको दो नंबर, समझ गए। तो इसलिए प्लीज़ मैं व्हाट्सअप शेयर किसी से नहीं करूंगा, ठीक है। बहुत से लोग हमको बोलते हैं कि सर सुमित सर ने दे दिया है, सर अमन सर ने दे दिया है, दूसरे सर ने, जे जे सर ने दे दिया है। प्लीज़ हम अभी क्या है, हमारे पास टाइम नहीं है इतना, समझ गए, तो इसलिए हम किसी से शेयर नहीं करते। आपको जो दिक्कत है आप आइए, टेलीग्राम पर मैसेज करिए, अपना ग्रुप है, बहुत से ग्रुप हैं, उसमें आप बोलिए, ठीक है। चलो इसके बारे में आप देख लेते हैं, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या होते हैं, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसका हेडक्वार्टर क्या है, जेनेवा, जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, ये आपको पता होना चाहिए। और क्या है ये भाई साहब, पर्यावरण के बारे में, जो भी मौसम विभाग के बारे में अच्छे से नॉलेज देता है, ये इतना पता होना चाहिए, और ज्यादा जानने की कोई जरूरत नहीं है। अब नेक्स्ट जो हमारा current affairs है, पढ़ते चलो। देखो हम एक घंटे में इतने टॉपिक कवर करने की कोशिश करते हैं, इतने इतने कोशिश करते हैं इतना कोशिश करते हैं कि आपको समझ में आ जाना चाहिए कि भाई साहब एक घंटे में बहुत ज्यादा नॉलेज मिलती है। समझ गए, समझ गए? तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। तो चलो, तो हम बात करते हैं यूएनसीटीएड की बात करते हैं, अंकटेड, समझ गए, समझ गए? अंकटेड जैसे भी आपको इसका प्रोनाउंसिएशन करना है, समझ गए? अंकटेड भी कुछ लोग इसको बोलते हैं। तो अंकटेड का आप देखोगे, इसकी रिपोर्ट के बारे में देख लेते हैं कि United Nations Conference on Trade and Development, समझ गए? इन्होंने एक रिपोर्ट दी थी। क्या रिपोर्ट दी थी कि इंडिया का जो ट्रेड पैटर्न है वो बदल रहा है, इंडिया का जो बिजनेस है दूसरे देशों से बदल रहा है। तो ये अंकटेड रिपोर्ट देता है, बहुत सी रिपोर्ट देता है और ये प्रीलिम्स में पूछा भी जा सकता है, यूपीएससी में बहुत ज्यादा पूछा जाता है अंकटेड क्या रिपोर्ट देता है निकाल निकाल के। तो इसके बारे में देख लेते हैं। तो according to report by United Nations Conference on Trade and Development, ये ट्रेड के बारे में रिपोर्ट देता है, डेवलपमेंट इसका नाम ही है United Nations Conference on Trade and Development, ये इसका नाम है। तो रिपोर्ट देख लेते हैं कि इंडिया का जो ट्रेड है वो रिलायंस चाइना पर बढ़ गया है, ऐसा बोला गया है कि हमारी चाइना से लड़ाई भी हो रही है, लेकिन चाइना पर, चाइना पर इंडिया का जो बिजनेस, बिजनेस की डिपेंडेंसी है बढ़ गई है। ये आपको इस, इस वाले फैक्ट को पता होना चाहिए। और यूरोपियन यूनियन पर भी बढ़ गई है, कितना? दो, दो ऑर्गेनाइजेशन पर इंडिया का डिपेंडेंसी बढ़ गई है। हमने जो सामान हम पहले सौ रुपए का मंगाते थे एक साल पहले, अब हम चाइना से एक सौ एक रुपए का मंगा रहे हैं, मतलब वन पॉइंट टू परसेंट ग्रो किया है। जो, जो सामान हम मान लीजिए सौ रुपए का यूरोपियन यूनियन से मंगाते थे, वो अब एक सौ एक रुपए का मंगा रहे हैं। ये सब पता होना चाहिए, समझ गए? ये सब पता होना चाहिए, समझ गए? ये चीज आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इंडिया का जो रिलायंस है सऊदी अरेबिया में वो डिक्रीज हुआ है, ये पता होना चाहिए कि इंडिया का जो बिजनेस है सऊदी अरेबिया पर, सऊदी अरेबिया पर वो घटा है। इस पर स्टेटमेंट बन सकता है। इकोनॉमी का क्वेश्चन जो पूछते हैं यूपीपीसीएस में, इकोनॉमी पर कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हम बात करें अंकटेड की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम बात करते हैं कि बताइए क्या इसमें है, क्या हमारी चाइना पर बिजनेस की डिपेंडेंसी बढ़ी है, बढ़ी है। क्या हमारी यूरोपियन पर बढ़ी है, बढ़ी है। क्या हमारी सऊदी अरेबिया पर बढ़ी है, नहीं बढ़ी है। क्यों घटी है? घटने का रीजन ये था कि रसिया और यूक्रेन का जब युद्ध हुआ था तो रसिया के ऑयल को कोई खरीद नहीं रहा था, इंडिया ने फायदा उठाया, सऊदी अरेबिया महँगा दे रहा था, सऊदी अरेबिया से हमने कम किया, हमने रसिया से लेना स्टार्ट कर दिया, समझ गए। तो सऊदी अरेबिया से क्यों कम हुआ ये भी पता होना चाहिए, समझ गए। तो चाइना पर इंक्रीज हुआ है, समझ गए। और हमने और चाइना पर हमने अपनी डिपेंडेंसी घटाने के लिए हमने एक स्कीम स्टार्ट की थी, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, कि हमें मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में करना है। मेंस में क्वेश्चन कोई आ जाता है कि इंडिया ने अपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ाने के लिए क्या-क्या किया है, तो भाई साहब प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के बारे में आपको बताना है। क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर्स भी आपने इंडिया ने शेयर किया था कि कोई भी क्वालिटी में कोई भी दिक्कत होगी चाइना के सामान को रिटर्न कर देंगे, तो क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर्स भी निकाले थे। तो ये दो इनिशिएटिव निकाले थे, उस इसके बावजूद भी, इसके बावजूद भी हम चाइना पर हमारी डिपेंडेंसी बढ़ती चली जा रही है। ये बहुत दुख की बात है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम बात करें अंकटेड के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात करें, ठीक है, रसिया और यूक्रेन का जो युद्ध हो रहा है उसी के कारण ये ये चेंजेस आ रहे हैं। रसिया का जो ट्रेड डिपेंडेंसी है चाइना पर आप समझ सकते हो सात परसेंट बढ़ा है। मतलब रसिया ने अपना जो आप बात करें, रूस ने अपना बिजनेस जो है चाइना पर सेवन परसेंट बढ़ा दिया। मतलब आज से एक साल पहले सौ रुपए का बिजनेस करता था, अब चा, चाइना के साथ एक सौ सात रुपए का कर रहा है। कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा बिजनेस इसने बढ़ाया, समझ गए। तो फायदा चाइना का बहुत ज्यादा हुआ है। ऐसी हम बात करें यूएसए ने चाइना से अपना बिजनेस कितना 1.2 परसेंट घटा लिया है, वो तो बहुत ज्यादा कोशिश कर रहा है कि हम चाइना से उसकी लड़ाई चल रही है। लेकिन रसिया, हम उसकी यूएसए की बात करें वो किस पर बढ़ा है, ईयू और मैक्सिको पर। मैक्सिको पर ज्यादा डिपेंडेंसी बढ़ी है इसकी यूएसए की, ये पता होना चाहिए, ये अच्छे से पता होना चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि जो भी बिजनेस हो रहे हैं पूरे संसार में, तो उसमें क्या है कि कुछ सेक्टर्स में आप देखोगे बिजनेस बढ़ा है। किसमें, फार्मास्यूटिकल्स, कोविड के चक्कर में फार्मास्यूटिकल्स का बिजनेस बढ़ा है, ट्रांसपोर्टेशन इक्विपमेंट में बिजनेस बढ़ा है और रोड व्हीकल्स में बढ़ा है। लेकिन जो बिजनेस है पूरे संसार में घटा है, डिक्लाइंड हुआ है। कहां पर डिक्लाइंड हुआ है, दस परसेंट डिक्लाइंड हुआ है कपड़ों में। कपड़े आजकल जो इधर उधर ट्रांसफर हो रहे थे वो कम हुए। केमिकल्स में बिजनेस घटा है, एनर्जी मेटल्स में बिजनेस घटा है, ऑफिस इक्विपमेंट में घटा है, समझ गए। तो क्यों घटा है, रीजन क्या है, क्या जैसे ही कोविड आया लोगों ने क्या किया, हर देश ने अपने देश में मैन्युफैक्चरिंग करना स्टार्ट कर दी। तो इसलिए क्या एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंसी घटाने के लिए ये चीजें हुई हैं, ये अच्छे से पता। अब देख लेते हैं नेक्स्ट, आपको ये पता होना चाहिए United Nation Conference on Trade and Development के बारे में पता होना चाहिए कि ये परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, ये पता होना चाहिए। परमानेंट क्या है, परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। इसको कब यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली इसको एस्टैब्लिश किया गया था उन्नीस सौ चौंसठ में, ये पता होना चाहिए। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको बनाया था, समझ गए। और ये इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में, हर के हेडक्वार्टर भाई साहब जेनेवा में होते हैं मैक्सिमम, ये पता होना चाहिए। अब इसकी जो रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट कई बार पूछी गई थी प्रीलिम्स में, लिख लो। एक है ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट, तो इसमें नाम आता है, पहली से आ रहा है ट्रेड एंड डेवलपमेंट, तो इसी की रिपोर्ट है। एक आते है वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, ये बहुत ज्यादा पूछी जाती है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में पूछने के बहुत ज्यादा चांस है कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन निकालता है, तो भाई साहब ये United Nations Conference on Trade and Development UNCTAD निकालता है, ये आपको पता होना चाहिए। और the least developed countries report ये भी यही निकालता है, तो the least developed country report, ये तीन रिपोर्ट आपको लिख लेनी है, कौन कौन निकालता है। अब उत्कल दिवस आपको पता होना चाहिए कि उत्कल दिवस मनाया गया है। उत्कल दिवस क्या है, उड़ीसा से रिलेटेड है। उड़ीसा का, उड़ीसा का फाउंडेशन डे जिस दिन मनाया जाता है उस समय उत्कल दिवस। उत्कल नाम क्यों रखा गया है, उड़ीसा का ये प्राचीन नाम है उत्कल, तो ये पता होना चाहिए कब मनाया गया था, एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को, आप समझ गए, एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को उड़ीसा राज्य की स्थापना हुई थी, तो उसी को मनाया जाता है एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को, समझ गए।
उड़ीसा, उड़ीसा दिवस मनाया जाता है, ये आपको बस पता होना चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि कमल किशोर जो हैं, कमोल, कमल किशोर जो हैं ये न्यूज में बहुत ज्यादा हैं। कमल किशोर को क्या कर दिया है कि एक ये ऑर्गेनाइजेशन है, क्या है, unit, United Nations Office for Disaster Risk Reduction, इसमें भाई साहब को क्या किया है, इनको आप समझ सकते हो, इनको यूएन असिस्टेंट सेक्रेटरी बना दिया है, समझ गए, यूएन असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल बना दिया, मीन सेक्रेटरी जनरल बना दिया इस ऑर्गेनाइजेशन का, United Nations for Disaster Risk Reduction. इतना आपको पता होना चाहिए। इससे पहले कौन था, उससे पहले थे भाई साहब मामी मिजोटोरी, कहाँ की, जापान के थे ये, मामी मिजो, मिजुटोरी जापान के थे। इनको, इनको भाई साहब रिप्लेस करके ये बन गए। इस, इस, इस वाले न्यूज़ पेपर को, इस वाले न्यूज को देख के तुरंत आपको ये समझ में आना चाहिए इसको हम मेंस में कैसे यूज कर सकते हैं। प्रीलिम्स में तो ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है, यूपीपीसीएस क्या करता है, प्रीलिम्स में डायरेक्ट पूछ सकता है। आप बताइए कि जो disaster UN office for disaster risk reduction है, यूएनडीआरआर की हम बात करते हैं, ये इसके कौन जनरल सेक्रेटरी हैं, तो भाई साहब इंडिया का बनाया हुआ है, समझ गए। तो ये नाम आपको, लेकिन मेंस में कैसे लिखना है अब आपको बताते हैं। मेंस में एक टॉपिक है डिजास्टर मैनेजमेंट, बहुत बड़ा टॉपिक है और हर साल क्वेश्चन आता है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट के ऊपर चलो थोड़ा रिसर्च करते हैं कि डिजास्टर मैनेजमेंट के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आ जाए मेंस में तो कैसे हैंडल करना है। तो भाई साहब पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट आया था 2005 में, इसकी डेफिनेशन बतानी है कि इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग डिजास्टर होता क्या है, ये आपको पता होना चाहिए। ऐसी दिमाग में सोचा करो। चलो ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के बारे में हमें पता होगा कि डिजास्टर क्या होते हैं। फिर हमको ये पता होना चाहिए कि इनिशिएटिव कौन-कौन से हैं, इनिशिएटिव कौन-कौन से लिए गए हैं कि डिजास्टर को कंट्रोल किया जाए। तो भाई साहब इनिशिएटिव्स आपको पता होना चाहिए। पहला तो यही पता होना चाहिए U N D, U N D R क्या था इसका नाम, U N D R R, समझ गए। ये इनिशिएटिव पता होना चाहिए, ये हमारे जितने भी डिजास्टर्स होते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए करता है। दूसरा आपको पता होना चाहिए सेंडाई फ्रेमवर्क, सेंडाई फ्रेमवर्क पता होना चाहिए, सेंडाई फ्रेमवर्क पता होना चाहिए कि सेंडाई फ्रेमवर्क क्या है, फ्रेमवर्क पता होना चाहिए। ये जो लिया गया था 2015 से लेके 2030 तक इसका टारगेट है कि हमें डिजास्टर्स को कम करना है, ये आपको लिखना है। फिर आपको पता होना चाहिए ह्यूगो, समझ गए, ह्यूगो की पता होना चाहिए। ह्यूगो फ्रेमवर्क भी एक था जिसका टारगेट था कि डिजास्टर मैनेजमेंट को कम करना था। वो क्या था, दो, इसका था टारगेट 2000 से लेके 2000, आ, से लेके सात 2015 था, ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर आपको एक और पता होना चाहिए सेंडाई फ्रेमवर्क के साथ साथ और क्या पता होना चाहिए कि एक सार्क का भी था, सार्क एग्रीमेंट था कि SAARC agreement, SAARC agreement, SAARC agreement SAARC agreement on rapid response, rapid response, rapid response, rapid response on disaster, on disaster, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये सब इनिशिएटिव लिखोगे आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और क्या पता होना चाहिए, इंडिया का इनिशिएटिव पता होना चाहिए, सीडीआरआई, समझ गए, coalition of, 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 of disaster resilient infrastructure, ऐसे पढ़ा जाता है। आप बोलोगे सर ऐसे पढ़ा जाता है, यही पढ़ने का तरीका है। बताओ एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम आया था ये, इसका मकसद है कि पूरे विश्व में भाई साहब जो डिजास्टर है उसको कंट्रोल करना है। तो आपको मेंस में जब ये चीजें लिखोगे तभी एक अच्छा मार्क्स, मार्क्स मिलेंगे। और क्या लिख सकते हैं अच्छा, और चलो बताते हैं, ये वैल्यू एडिशन की बात बताती है, सब लिख लिया करो। और क्या करना है कि ऐसे करके लिख दो, एक ऐसे करके बनाओ, चार तीन गोले बनाओ ऐसे करके अच्छे से, ठीक है। और यहां पर लिख दो कि सस्टेनेबल एसडीजी गोल की बात करो, एसडीजी गोल, इसमें भी बात की गई है कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर सस्टेनेबल होना चाहिए, तो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात इसमें भी की गई है 2015 से लेकर 30 तक, तो एसडीजी की बात इसने कर ली। यहां पर हम बात करें और क्या बात कर सकते हैं, एसडीजी की बात कर ली। फिर यहां पर हम बात किसकी कर सकते हैं, सेंडाई फ्रेमवर्क की बात कर सकते हैं, सेंडाई फ्रेमवर्क की बात कर सकते हैं। सेंडाई फ्रेमवर्क ने क्या बोला है कि भाई साहब हमें डिजास्टर को कम कंट्रोल करना है, इसका भी टारगेट क्या है 2015 से लेके 2030 तक है, ये भी आप लिख सकते हो। एसडीजी हो गई, सेंडाई फ्रेमवर्क हो गई, और क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हो गए। और एक चीज और है, सीडीआर का भी यहां पर नाम लिख सकते हो, सीडीआरआई का भी नाम लिख सकते हो। ये कंट्रोल करके क्या कर रहे हैं, एक होलिस्टिक डेवलपमेंट, एक होलिस्टिक डेवलपमेंट कर रहे हैं। आप इसको ऐसे बना सकते हो, आप ऐसे बना के आओगे आपको अच्छे मार्क्स जरूर मिलेंगे, ऐसे करके लिख के आइए। और हम बात करते हैं और क्या लिख सकते हैं, जब ये पता होगी तो चलो पूरा कंप्लीट कर लेते हैं डिजास्टर मैनेजमेंट। और डिजास्टर मैनेजमेंट में क्या होता है कि जब भी डिजास्टर मैनेजमेंट होता है, एक डिजास्टर मैनेजमेंट, एक डिजास्टर, डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल होता है, डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल होता है, उस साइकिल को भी आपको बनाना है। वो साइकिल क्या होता है, मान लीजिए कोई घटना यहां पर हो गई, एक डिजास्टर यहां पर हो गया, तो जैसे ही डिजास्टर होता है तो तुरंत आपको रेस्पॉन्स लेने की जरूरत है। तो रेस्पॉन्स क्या होता है, रेस्पॉन्स कोई गरीब है, कोई बूढ़ा आदमी है, कोई औरत है, उसको तुरंत बचाया जाए। फिर रेस्पॉन्स के बाद क्या होता है, रिकवरी होती है कि किसी का घर टूट गया है तो उस घर को बनाया जाए, समझ गए। ये तो हो गई जब डिजास्टर होता है उसके बाद, after disaster, after disaster, after disaster ये होता है, आफ्टर डिजास्टर ये होता है। और बिफोर डिजास्टर क्या होता है, बिफोर डिजास्टर क्या होता है, बिफोर डिजास्टर की हम बात करें, बिफोर डिजास्टर आपको क्या करना है, बिफोर डिजास्टर क्या करना रहता है, बिफोर डिजास्टर की हम बात करें तो आपको क्या करना है, आपको करना है भाई साहब मिटिगेशन। मतलब क्या है मिटिगेशन का मतलब कंट्रोल करना है कि लोगों को ट्रेनिंग करना है या एनडीआरएफ को ट्रेनिंग करना है, लोगों को अवेयर करना है। और प्रिपेयर्डनेस, प्रिपेयर्डनेस, प्रिपेयर्डनेस को भी करना है, प्रिपेयर्डनेस, प्रिपेयर्डनेस। तो ये आपको क्या करना है, प्रिपेयर्डनेस भी करना है। तो यहाँ पर क्या है, ट्रेनिंग होती है, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है, यहाँ पर कोई डिजास्टर है, तो ये साइकिल आपको बना के आना है, तो तभी आपको एक अच्छे मार्क्स मिलते हैं भाई साहब, समझ गए। चलो तो ये सब आ गया। तो ये हमने जितने सब पॉइंट लिखे हैं आप इतना लिख लोगे, समझ लो डिजास्टर मैनेजमेंट तैयार हो गया। मुझसे कोई बोले डिजास्टर मैनेजमेंट में कुछ नहीं पढ़ता हूँ, बस यही इनिशिएटिव लिख के आता हूँ और बेसिक चीज तो आपको पता ही है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ज्यादा लेट हो गया। उत्तर प्रदेश की एक सेमीकंडक्टर पॉलिसी है 2024। आप लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि सर पॉलिसी लेके आइए, उत्तर प्रदेश का जीके कम कम रहता है तो हम ये लेके आए। उत्तर प्रदेश की एक प्रदेश की सेमीकंडक्टर पॉलिसी है, ये आपको मेंस में पूछा जा सकता है। कहां पूछा जाएगा, ये जीएस सिक्स में पूछा जाएगा। तो जीएस सिक्स की आप बात करें तो इसका पॉलिसी बस सिंपल टारगेट क्या है कि अस्सी हजार करोड़ रुपए का इसमें एक सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी, ये पता होना चाहिए अस्सी हजार करोड़ की। इसका मकसद है कि यूपी में कैसे हम का मान लीजिए इन्वेस्टमेंट बढ़ाया जाए, कैसे सेमीकंडक्टर में इन्वेस्टमेंट बढ़ाया जाए, ये आपको पता होना चाहिए। और हम बात करें रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इसमें बात की जाएगी। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, इलेक्ट्रिसिटी पर क्या होगा, कुछ ना कुछ छूट मिलेगी, जो भी यहाँ पर बिजनेस खोलेगा, कोई भी सेमीकंडक्टर बिजनेस खोलेगा यूपी में तो उस पर इलेक्ट्रिसिटी में छूटी छूट मिलेगी, ड्यूटी एग्जम्पशन ये पता होना चाहिए, विद्युत शुल्क में छूट मिलेगी, ये पता होना चाहिए। और क्या पर है, हम स्टाम्प शुल्क माफी और भूमि सब्सिडी मिलेगी, कोई यहाँ जमीन खरीदता है तो समझ सकते हो स्टाम्प ड्यूटी पर 100% यहाँ पर छूट मिलेगी, ये पता होना चाहिए। 200 करोड़ 200 एकड़ कोई जमीन खरीदता है, 200 एकड़ जमीन खरीदता है, उस पर 75% भूमि सब्सिडी मिल जाएगी, ये भी पता होना चाहिए। ये अच्छे से सब पॉइंट आप लिख लो और इन्हीं चीजों को आप अच्छे से कर लोगे तो एक जबरदस्त तरीके से आप कर सकते हो, अच्छे से लिख सकते हो। अब हम देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के जो कांग्रेस अधिवेशन हुए थे। अब हम यूपी जीके की बात कर रहे हैं, जो यूपी जीके की बात कर रहे हैं वो आप कवर कर लो अच्छे से क्या क्या है। इलाहाबाद में जब 1888 में जब अधिवेशन हुआ था कांग्रेस अधिवेशन, तो उसमें इलाहाबाद में हुआ था और उस समय जो अध्यक्ष थे जॉर्ज यूल थे, ये यूपी में हुए थे। अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद में हुआ, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, लिख लो। 1910 में इलाहाबाद में फिर हुआ, सर विलियम बेडर वेडरबर्न थे। फिर अठारह सौ निन्यानवे में लखनऊ में हुआ, रोमेश चंद्र दत्त थे उसके अध्यक्ष। लखनऊ में 1916 में हुआ, अंबिका चरण प्रसाद थे, समझ गए। लखनऊ पैक्ट भी यहीं पर हुआ था, ये पता होना चाहिए। 1936 में लखनऊ में हुआ, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। 1925 में कानपुर में हुआ, श्रीमती सरोजिनी नायडू थी, दूसरी महिला थी एनी बेसेंट के बाद, ये पता होना चाहिए। 1905 में बनारस में हुआ, गोपाल कृष्ण गोखले, जो आप समझ सकते हो कि जब बंगाल डिवीजन हुआ था उस समय कुछ बातें यहाँ चल रही थी। 1946 में मेरठ में हुआ था, आचार्य जेबी कृपलानी। और ये क्वेश्चन बहुत घुमा फेर के पूछा जाता है कि बताइए जब इंडिया का पार्टीशन हुआ था तो उस समय कांग्रेस के अधिवेशन कौन, कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो भाई साहब जेपी जेबी कृपलानी जी थे, समझ गया। तो आज की क्लास में हमने बहुत पढ़ाने की कोशिश की है, बहुत चीजें कवर करने की कोशिश की है, करते रहेंगे भाई साहब। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, फर्जी बातों से दूर रहिए।
फर्जी बातें करनी तो इस क्लास में मत आइए ना, तो आते हैं लोग चलो कमेंट देखते हैं योगेंद्र सर के में लगता है मनोरंजन करने आए, इससे बढ़िया मूवी देख लो, इससे बढ़िया क्या बोलते हैं कपिल शर्मा का शो देख लो, पढ़ने आया करो यार, समझ गए। तो भाई साहब जिंदगी का सत्य मौत और आपके सिलेक्शन का सत्य भाई साहब क्या, किताबें और पढ़ाई, और तो भ्रम है, ये कमेंट भी भ्रम है, तो काय पढ़ जाते हैं उसमें। चलिए all the best, bye bye, take care.